असलाम अलेकम वेलकम टू माई चैनल कैसे आप सो विमिक करती हूं खैरियस से होंगे मैं भी खैरियस से हूं अलहम्दुलिल्ला आज हम ओर्स बनाएंगे मसाला ओर्स जो बहुत ही हेल्दी रहेंगा नाश्ता जिसके लिए हम सफोला ओर्स ले लिए साधा वाला में 1500 ग्राम ओर्स ले अर्वेज में हम लिए वाजर लिए एक इसको छॉपकर करके रख लिए एक पयास नहीं चॉप करके रख लिए प्यास को बटाना होता हो भी ले सकते हैं अब इसको हम एह तलका सा फ्रै करेंगे अभी 2-3 मिनट होगे इसको फ्रै करते हुए हम नमक डाल लेंगे इसमें आदा चंचा है नमक डाल लेंगे अब अपने टेस्ट के हिसाब से दाल सकते हैं, कम ज़्या ज्यादा अब अब लेंगे थोड़ा से अगर यह सब्जिया ना भी हो तो बनाया जा सकता हूं रोज कियाज के साथ तामाटर के साथ अब हम लास्ट में आप तामाटर दालें अब हम लुद्ध अब हम लाइब तामाटर भी आदा हम डालनें इसमें सारे लासाले अच्छे से सप्जियों को हम पीज़ी सारे सप्जियों को अच्छे से प्राइब कर लेंगे अभी हम इसमें मिर्ची फोई सी मिर्ची दालेंगे फोड़ा थल्गी दालेंगे तो थोड़ा थोड़ा दालेंगे हम इसमें अभी क्यूंके हरीमाची पेस्ट भी हम लिये अद ये हरीमाची पेस्ट भी दालनेंगे तो थोड़ा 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 कोट्नेग दालने नहीं हम इसमें पुड़ासा मसाला दालेंगे हम जरे मसाला अभी पान दालेंगे अभी ग्लास पाने दालें earn अभी इसको पकने देंगे आनिक गरम हो गया है आप हम ओर्स दालेंगे पकते मेगे तो ओर्स तहीन से नहीं बनते हैं अभी हम इसका बात दालेंगे संदके एक बली पके भूध भी भूध भूध हेल्दी है और जहटपट से भूध टेस्टी बनते है इस तरह से घर में बनाए तो अगर हम बाहर से लिए मसाल आउट्स की पाकिट तो भूध मैंगी पड़ती इस तरह से बनाके देखिए बहुत टेस्टी बनता है यह और बहुत हेल्दी है, थोड़ा पानी और दालेंगे हम, ताकि अच्छे से पक जाएं, तकरीबन देड़ ग्लास पानी के आइस में, अभी दो से तीन मिनिट इसको हम इसी तरह से पकाएंगे, फिर रिशोट करेंगे, आप लग ज़रूर बनाईए है फ्रेंड्स, बहुत हेल है तो, देखी फ्रेंड्स, अभी हमारा हेल्दी मसाला और्स बनके तयार है, आप लोग भी बनाईए, अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आता है, तो सस्क्राइब किजिए, शेर किजिए, अपनों में, कमेंट्स किजिए, जजा कर दा,